हेलो एवरीबॉडी, आज जो टॉपिक हम कवर करने जा रहे हैं वो है judicial accountability in India. अगर हम किसी भी देश के जुडिशियल सिस्टम के बारे में बात करें तो जुडिशियल सिस्टम एक ऐसा सिस्टम होता है जो कि इंडिपेंडेंट होता है और इम्पार्शल होता है। जस्टिस को ब्लाइंड बताया जाता है, इसलिए यहाँ पर ये जजेस की ज़िम्मेदारी होती है कि वो किस तरह से जस्टिस को प्रोवाइड करेंगे। जजेस को डिसीजन इस बात को ध्यान में रखकर देना होता है कि हर एक व्यक्ति के साथ न्याय किया जाए। इसलिए यहाँ पर ये ज़रूरत पड़ जाती है कि ये जो जजेस हैं इन्हें अपने वर्डिक्ट्स के लिए अकाउंटेबल माना जाए। जजेस के द्वारा जो भी निर्णय दिया जाता है, यहाँ पर ये बात बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाती है कि उन्हें भी अपने डिसीजन के लिए जवाबदार होना पड़े। अकाउंटेबिलिटी को साइन कुआ नॉन डिक्लेयर किया गया है। अकाउंटेबिलिटी के द्वारा जो सिटीजन्स के अधिकार हैं उन्हें भी सिक्योर किया जाता है और साथ ही साथ जस्टिस को भी इंश्योर किया जाता है। एक तरफ ये बात भी सच है कि जो जुडिशरी है वो एक इंडिपेंडेंट बॉडी है और कोई दूसरी बॉडी उसके ऊपर गवर्न नहीं करती है, पर यहाँ पर जो निर्णय लिए जाते हैं जजेस के द्वारा वो काफ़ी हद तक पब्लिक को अफेक्ट करते हैं। इसलिए यहाँ पर ये बात भी ज़रूरी हो जाती है कि जजेस को भी जवाबदारी लेनी पड़े अपने डिसीजंस की। जजेस के फंक्शंस को रेगुलेट करने के लिए और इम्पार्शियलिटी को प्रमोट करने के लिए जुडिशरी में बैलेंस होने की आवश्यकता है। जुडिशरी बहुत महत्वपूर्ण है और साथ ही साथ इसका एक बड़ा इन्फ्लुएंस होता है पब्लिक के ऊपर। इसलिए यहाँ पर ज़रूरत ये है कि जुडिशरी को सिक्योर किया जाए जजेस की अब्यूज़िव पावर से। जुडिशरी में कोई भी इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट होना पूरे देश को अफेक्ट कर सकता है। जब ये कॉन्फ्लिक्ट्स बढ़ जाती हैं तो यहाँ पर सवाल आता है judicial accountability का, जिससे ये बात इंश्योर की जा सके कि जो जस्टिस है वो डिलीवर किया जाए और उसे कॉम्प्रोमाइज़ ना किया जाए। judicial accountability एक टू फोल्ड मैकेनिज़्म है। जजेस के लिए ये ज़रूरी हो जाता है कि वो अपने डिसीजन के पीछे जो रीज़न है उसे रिवील करें, ताकि जो प्रोसेस है डिसीजन मेकिंग की उसमें पारदर्शिता बनाई जा सके। ऐसे सर्कमस्टेंसेस जो कि जजेस के टेन्योर को डिसाइड करते हैं उन्हें एक डिसिप्लिनरी मेजर की तरह इस्तेमाल किया जाता है। judicial accountability. अब यहाँ सवाल ये आता है कि judicial accountability का मतलब क्या होता है। judicial accountability का मतलब ये होता है कि जो जजेस हैं वो रिस्पॉन्सिबल होते हैं हर एक डिसीजन के लिए जो कि वो डिलीवर करते हैं। हर एक पब्लिक बॉडी रिस्पॉन्सिबल होती है अपने डिसीजन के लिए और उन्हें जवाब देना होता है पब्लिक को। अब ये अकाउंटेबिलिटी किस एक्सटेंट तक होगी ये डिफ़र करता है वर्क के हिसाब से।
जुडिशरी भी गवर्नमेंट का ही एक विंग है, इसलिए ये भी आंसरेबल है पब्लिक के समक्ष। जुडिशरी पर इतनी ज़्यादा अकाउंटेबल नहीं होती है जितने कि एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेटिव विंग होते हैं। पर इसका अर्थ ये नहीं है कि जुडिशरी बिल्कुल भी अकाउंटेबल नहीं होती है। यहाँ पर जजेस को भी जवाब देना होता है अपने डिसीजन के लिए। जुडिशरी एक इंडिपेंडेंट बॉडी है जो कि जस्टिस को डिलीवर करती है और कॉन्स्टिट्यूशन की इंटीग्रिटी को बनाए रखती है। इसलिए यहाँ पर ये बात ज़रूरी हो जाती है कि जुडिशरी इम्पार्शियल हो। कॉन्फ्लिक्ट्स हैं अपॉइंटमेंट प्रोसीजर से related, execution of functions and power से रिलेटेड, ये जजेस के बीच में अराइज होते हैं और कितनी बार जजेस और चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के बीच में भी अराइज होते हैं। ये एक प्रॉब्लम है जो कि आजकल कॉमन है और अगर इसी तरह के कॉन्फ्लिक्ट्स कंटिन्यू होते हैं तो इसका असर जस्टिस पर पड़ता है। इसलिए यहाँ पर judicial accountability ज़रूरी है। judicial accountability किस तरह से की जाती है? रिव्यू, अपील और रिविजन से रिलेटेड जो प्रोविजंस हैं जिन्हें ले डाउन किया गया है, इनके थ्रू जजेस को रिस्पॉन्सिबल बनाया जाता है। कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया प्रोवाइड करता है प्रोविजंस को जिससे जजेस को रिमूव किया जा सकता है, फिर भले ही वो Supreme Court ऑफ इंडिया के हों या फिर हाई कोर्ट के हों। अगर जजेस के द्वारा मिसबिहेवियर किया जाता है या फिर उन्हें आर्बिट्रेरी पाया जाता है तो ऐसी परिस्थिति में उन्हें रिमूव किया जा सकता है by the process of impeachment. Supreme Court के जजेस के रिमूवल के जो प्रोविजंस हैं वो दिए गए हैं आर्टिकल 124, 2 और 4 में। हाई कोर्ट के जजेस के जो रिमूवल के प्रोविजंस हैं वो दिए गए हैं आर्टिकल 217 में। जो रिमूवल की प्रक्रिया है उसे कैरी किया जाता है टू थर्ड मेजॉरिटी के साथ में, जो कि मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट की होती है। आज तक की भी अगर हम बात देखें तो जो Supreme Court के जजेस हैं उन्हें सिर्फ Impeachment के द्वारा ही रिमूव किया जा सकता है। Impeachment के लिए जो पार्लियामेंट के दोनों हाउसेस होते हैं उनसे टू थर्ड मेजॉरिटी का लेना ज़रूरी होता है, पर अक्सर ये मेजॉरिटी नहीं हासिल हो पाती है और उस वजह से जो प्रोसेस है रिमूवल की वो नहीं कैरी की जा सकती है। Impeachment की जो प्रोसेस है वो काफ़ी ज़्यादा घुमावदार है और इस प्रोसेस में काफ़ी सारी समस्याएं भी हैं। पॉलिटिकल, सोशल और इकोनॉमिकल फैक्टर्स ऐसे हैं जो कि आज भी जुडिशरी को हार्म करते हैं। Impeachment के प्रोसेस का इतना ज़्यादा कठिन होना ये भी एक वजह है कि यहाँ पर judicial accountability की ज़रूरत है। जुडिशियल इंडिपेंडेंस के द्वारा जजेस को काफ़ी हद तक फ्रीडम प्रोवाइड किया जाता है, पर यहाँ पर उन्हें ये अधिकार नहीं है कि वे अपनी अथॉरिटी को मिसयूज़ करें। जब भी जजेस के द्वारा अपनी अथॉरिटी को मिसयूज़ किया जाता है तो यहाँ पर ये पब्लिक के इंटरेस्ट को अफेक्ट करता है।
जब भी ऐसा पाया जाता है कि जजेस या फिर जुडिशियल ऑफिसर्स करप्ट प्रैक्टिसेस में इन्वॉल्व हो रहे हैं, तब यहाँ पर फेयर प्रोसीजर के द्वारा इन्वेस्टिगेशन की जाती है और जजेस को रेस्ट्रिक्ट किया जाता है। जो आर्टिकल 124(5 है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ जजेस इंक्वायरी एक्ट 1968 का, इसे फोर्स में लाया गया था इन्वेस्टिगेशन के प्रोसीजर को रेगुलेट करने के लिए। जो प्रोसीजर है जिसके थ्रू प्रूफ को फाइंड किया जाता है कि जो जजेस हैं वो इनकैपेसिटी में थे या फिर मिसबिहेवियर कर रहे थे, उसे रेगुलेट किया जाता है इस आर्टिकल के द्वारा। इस आर्टिकल के द्वारा प्रोसीजर को तो सिक्योर किया जाता है, पर इस आर्टिकल में भी काफ़ी सारे लूप होल्स हैं जिसके थ्रू बचा जा सकता है। रिक्वायरमेंट, इंडिया एक डेमोक्रेटिक कंट्री है और प्रियम्बल में शब्द जस्टिस उल्लेखित है। प्रियम्बल के द्वारा भारत के सभी नागरिकों को जस्टिस गारंटी किया जाता है हर एक फॉर्म में, चाहे फिर वो सोशल हो, पॉलिटिकल हो या फिर इकोनॉमिकल हो। भारत के जो सभी नागरिक हैं उन्हें काफ़ी सारे अधिकार दिए गए हैं। उनमें से एक अधिकार है राइट टू बी इन्फॉर्म्ड। ऐसे जो भी लोग हैं जिनके पास में गवर्नमेंट की पावर होती है, उन सभी का अकाउंटेबल होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। डेमोक्रेसी को बचाने के लिए जितने भी लोग जो कि डिग्निफाइड है या फिर जिनके पास में गवर्नमेंटल पावर है, इन सबको जवाबदार होना ज़रूरी है। डेमोक्रेसी में जब भी किसी व्यक्ति को पावर दी जाती है तो इसके साथ में ही दी जाती हैं काफ़ी सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़, और इनका होना इसलिए ज़रूरी है ताकि जो डेमोक्रेसी है उसका अस्तित्व बना रहे। कोर्ट के सिस्टम में काफ़ी सारे लूप होल्स हैं और ड्रॉबैक्स भी हैं। इस वजह से कितनी बार भारतीय पब्लिक में इस बात को देखा गया है कि वो जुडिशरी से असंतुष्ट हैं। जुडिशरी जो भारत की गवर्नमेंट की सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट विंग है, उसका अकाउंटेबल होना बहुत ज़रूरी है। जुडिशरी की डेरोगेटिव वैल्यूज़ की वजह से जो असर होता है वो पूरा भारत की पब्लिक पर पड़ता है। बहुत सारी कंट्रीज़ ऐसी हैं जिन्होंने जो judicial accountability है उसके प्रोविजंस को डेवलप किया है। ये जो judicial accountability का कॉन्सेप्ट है ये कोई नया कॉन्सेप्ट नहीं है। कितने ही जजेस के द्वारा भी ये बात कही गई है कि इस प्रोफेशन में एथिक्स का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जो प्रोफेशन है एक जज का, वो डिमांड करता है एथिक्स को और मोरालिटी को। कुछ ऐसे एथिक्स होते हैं जो कि जजेस को मैंडेटरीली ही फॉलो करने चाहिए, जैसे कि ऑनेस्ट डिसीजंस। जो पूरा कॉन्सेप्ट है judicial accountability का वो अराइज ही इसीलिए होता है कि जो जुडिशियल प्रोनाउंसमेंट्स होते हैं वो कितनी बार बायस होते हैं या फिर इन्फ्लुएंस में दिए जाते हैं। यहाँ पर ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है कि जो जजेस हैं वो न्यूट्रल हों और उनका रुझान किसी एक पार्टी की तरफ ना हो।
अगर किसी जज के द्वारा डिसीजन दिया जाता है ऑनेस्टी के साथ में, गुड फेथ में और फेयरनेस के साथ, तो फिर ये गलत नहीं होता है। Abiding by the principle of natural justice. Principle of natural justice के दो बेसिक रूल्स होते हैं, ऑडी ऑल्टरम पार्टम और नेमो जूडेक्स इन कॉजा सुआ। इन दोनों ही बेसिक रूल्स को हर एक डिसीजन में अप्लाई किया जाना चाहिए जजेस के द्वारा। अगर ऐसा किया जाता है तो इररेशनैलिटी या फिर आर्बिट्ररी एक्शन की जो गुंजाइश है वो पूरी तरह से ख़त्म हो जाती है। एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस। सभी एथिक्स में से सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है कि जो जजेस हैं उन्हें प्रॉपर जस्टिस को एडमिनिस्टर करना चाहिए। जब वो जस्टिस प्रदान करें तो वो फियर और इन्फ्लुएंस से मुक्त हों। एक रीसेंट इंसिडेंट में बिहार में एक अंडर ट्रायल व्यक्ति को मार दिया गया था। जो व्यक्ति था उस पर सस्पेक्शन ये था कि उसने चोरी की है। वो सेशन कोर्ट में अंडर ट्रायल था और डिसीजन आने के पहले ही उसे मार डाला गया। इससे पता चलता है कि जो पब्लिक है उसमें कोर्ट को लेकर एक अविश्वास की भावना है। उन्हें लगता है कि जो कोर्ट है वो न्याय प्रदान नहीं कर सकती है, इसलिए लोग अपना न्याय खुद करने की कोशिश कर रहे हैं। ये जो तीन पॉइंट्स हैं ये हेल्प करते हैं judicial accountability को अटेंड करने के लिए। जजेस को ये भी सलाह दी जाती है कि वो सोशलाइज थोड़ा कम करें। सोशलाइज करने की वजह से कितनी बार ऐसा भी होता है कि जो जजेस हैं वो इंडिपेंडेंटली फंक्शन नहीं कर पाते हैं और उनके जो डिसीजंस होते हैं वो इन्फ्लुएंस्ड हो जाते हैं। सोशलाइज ना करना एक एथिकल वैल्यू नहीं है, पर हाँ ये एक चीज़ ऐसी है जो कि जजेस को अक्सर करनी चाहिए ताकि वो अपने डिसीजंस को इन्फ्लुएंस होने से रोक सकें। Supreme Court के द्वारा कहा गया था राम प्रताप शर्मा वर्सेस दयानंद के केस में कि जज के द्वारा अवॉइड किया जाना चाहिए कोई भी इनविटेशन जो कि किसी business, political party, commercial entity के तरफ से आता है। ऐसी पार्टीज़ को अवॉइड करना एक एक्ट ऑफ कॉशन है जो कि फॉलो किया जाना चाहिए। Need for judicial accountability, change in demands of the public belonging to a welfare state. अगर हम भारत की बात करें तो भारत समय के साथ साथ काफ़ी जल्दी बदल रहा है। लोग एजुकेट हो रहे हैं और वो अपनी राइट्स और ऑब्लिगेशन के प्रति अवेयर भी हैं। पिछले दस सालों से कंपेयर किया जाए तो पब्लिक पार्टिसिपेशन भी काफ़ी हद तक बढ़ा है। यहाँ पर पब्लिक को पूरा अधिकार है वेल इन्फॉर्म्ड रहने का, इसलिए अकाउंटेबिलिटी ज़रूरी हो जाती है और फिर ये अकाउंटेबिलिटी जुडिशरी के लिए भी ज़रूरी है। Absence of remedy for regulating misbehaviour among जजेस। बहुत सारे जो जजमेंट्स हैं जो कि डिलीवर किए गए हैं कोर्ट के द्वारा, उनमें एक बात देखी गई है कि यहाँ पर कोई भी रेमेडी मौजूद नहीं है जिससे अगर कोई भी मिसबिहेवियर या फिर मिस्टेक की जाती है जज के द्वारा तो उसे देखा जा सके।
अगर जजेस के द्वारा कोई गलती की जाती है तो उसका सिर्फ एक ही समाधान है और वो है Impeachment. और Impeachment जैसा कि हम जानते हैं ये काफ़ी लंबी प्रोसेस होती है और कितनी बार ये एक असफल प्रोसेस भी होती है। Sub committee on judicial accountability versus union of India. यहाँ पर इस बात को ऑब्ज़र्व किया गया था कि यहाँ पर कोई भी प्रोविज़न मौजूद नहीं है जो कि किसी जज को चार्ज कर सके किसी मिसबिहेवियर के लिए कोर्ट की प्रोसीडिंग के दौरान। ये जो एब्सेंस है ये कॉल है कि यहाँ पर judicial accountability की आवश्यकता है। Legitimacy of a judicial procedure. अगर कोई भी जजमेंट दिया जाता है जजेस के द्वारा या फिर कोई भी लॉ पास किया जाता है जुडिशरी के द्वारा तो यहाँ पर उसको कॉन्स्टिट्यूशनली लेजिटिमेट होना ज़रूरी है। इस लेजिटिमेसी को इंश्योर करने के लिए judicial accountability बहुत इंपॉर्टेंट है। Knowledge about the standard of the जजेस प्रैक्टिसिंग इन द कोर्ट. जो भी डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन होती है Supreme Court और हाई कोर्ट के जजेस की, उसे पब्लिक से प्राइवेट रखा जाता है। इतनी बार ऐसा भी होता है कि पॉलिटिकल प्रेशर के बेसिस पर किसी जज को अपॉइंट किया जाता है, इसलिए यहाँ पर judicial accountability की आवश्यकता है जिससे जो डिटेल्स हैं जज के बारे में वो पब्लिक को भी पता हो सकें। Reservation of seats in the judiciary. जब बात आती है जुडिशरी की तो यहाँ पर रिजर्वेशन होता है माइनॉरिटीज़ के लिए, इसलिए यहाँ पर ये बात ज़रूरी हो जाती है कि जो जुडिशियल सर्विस एग्जामिनेशन है उसे एकमात्र ऐसी एग्ज़ाम बनाया जाए जिसे जुडिशरी में एंट्रेंस मिल सके। The necessity of efficiency. At present यहाँ पर थर्टी वन जजेस हैं जो कि Supreme Court में काम कर रहे हैं, लेकिन ताज्जुब की बात यह है कि ऐसा कोई डिसीजन जो कि एग्जिस्टिंग फ्रेमवर्क में कोई चेंज ला सके वो नहीं दिया गया है। सिस्टम में जो लूप होल्स है और जो डेफिशिएंसी है वो इस बात की डिमांड कर रहे हैं कि जजेस की एफिशिएंसी ज़्यादा होनी चाहिए। यहाँ पर judicial accountability आवश्यक हो जाती है ताकि जो जजेस की एक्टिविटीज़ हैं और उनकी जो एफिशिएंसी है उसे चेक किया जा सके। नेसेसिटी ऑफ ट्रांसपेरेंसी। जुडिशरी एकमात्र ऐसा ऑर्गन है जो कि जस्टिस को डिलीवर करता है। अपने रोल को पूरी तरह से अचीव करने के लिए यहाँ पर यह ज़रूरी है कि जुडिशरी को अकाउंटेबल बनाया जाए, जो कि judiciary right to information act 2005 के अंतर्गत नहीं आती है, तो यहाँ पर ये ज़रूरी हो जाता है कि जुडिशरी को अकाउंटेबल बनाया जाए। Absence of provision to review the Supreme Court's decision. Supreme Court के द्वारा जब एक बार डिसीजन दिया जाता है तो उसे रिव्यू नहीं किया जा सकता है, और अगर उसे रिव्यू किया भी जाएगा तो वो Supreme Court के द्वारा ही किया जाएगा। यहाँ पर ऐसा और कोई अन्य कोर्ट नहीं है जो कि रिव्यू कर सके Supreme Court के डिसीजन को। जुडिशरी अपने आप में एक इंडिपेंडेंट बॉडी है और यहाँ पर दूसरी कोई गवर्नमेंटल बॉडी भी इंटरफेयर नहीं कर सकती है, इसलिए भी judicial accountability ज़रूरी हो जाती है।